Bihar board से जितने भी विद्यार्थी इस बार 2023 में इंटरमीडिएट में एडमिशन लिए थे, उन सभी विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया सभी स्कूल और कॉलेज में शुरू कर दिया है। जैसा कि पिछले वीडियो में मैं बताया था कि आप लोग को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया स्कूल कॉलेज में शुरू कर दिया गया है और इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि किस तरीका से आप फॉर्म को फिलअप करना होगा। जो यहाँ पर आप देख रहे हैं फॉर्म, यही फॉर्म आप लोग को सभी विद्यार्थियों को अपने स्कूल कॉलेज में देखने को मिलेगा। यही फॉर्म आप लोग को फिलअप करना होगा और उसके बाद ये फॉर्म को जमा करना होगा अपने स्कूल कॉलेज में। उसके बाद आप लोग को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया वहाँ पर ऑनलाइन के माध्यम से किया जाएगा। तो ये घर बैठे ऑफलाइन फॉर्म को आप लोग खुद से भर सकते हैं और क्या-क्या गलती नहीं करना है जिनसे आगे आप लोग को रजिस्ट्रेशन में किसी प्रकार के दिक्कत ना हो और आगे परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो इस वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा। जो भी बच्चे रजिस्ट्रेशन करवाने जा रहे हैं तो उन सभी विद्यार्थियों के लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। सबसे पहले आप लोग को मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो आप फैकल्टी है आप लोग को साइंस वाले विद्यार्थियों को है। अगर आप आर्ट्स से हैं, कॉमर्स से हैं, वोकेशनल सब्जेक्ट से हैं तो वो सभी सब्जेक्ट के लिए आप लोग को ये जो सेम बेसिक जो फर्स्ट वाले जो रहता है फर्स्ट पेज में, वो सेम सभी स्टूडेंट को सेम बेसिक को आप लोग को देखने को मिलता है। उसके बाद आप लोग को सेकंड में जो आप लोग को सब्जेक्ट चूज करने का रहता है उनका आप लोग को अलग अलग रहता है। जो भी साइंस से है उनका अलग रहता है, आर्ट्स वाले का अलग रहता है और कॉमर्स वाले को अलग रहता है। तो सभी को मैं बताऊंगा। तो जो पहले बेसिक है, जो बेसिक सभी विद्यार्थियों को सेम भरना रहता है, वो चीज़ को आप लोगों को मैं फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले देख सकते हैं, आप लोग को आर्ट कैटेगरी फर्स्ट में आप लोग को देखा गया है। तो कैटेगरी फर्स्ट में आप लोग को चूज करना है रेगुलर या प्राइवेट। तो आप लोग को यहाँ पर सेलेक्ट आप लोग को रहेगा, ये रेगुलर स्टूडेंट के लिए रहेगा और उसके बाद आप लोग को प्राइवेट भी रहेगा। अगर प्राइवेट से भरते हैं तो उसके लिए भी आप लोग को ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप लोग को एक फ़ोटो ले लेना है जो तत्काल की फ़ोटो रहे और एक हिंदी और इंग्लिश में आप लोग को सिग्नेचर भी यहाँ पर आप लोग को कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग को सेकंड में जो रहेगा आपको स्कूल और कॉलेज का कोड फिलअप करना है। ध्यान रखें कि जो भी स्कूल कॉलेज में आप एडमिशन लिए उसी स्कूल कॉलेज का यहाँ पर आप लोगों को कोड को फिलअप करना होगा, अन्यथा जो टेंथ पास किए हैं उस कोड का आप लोग को यहाँ पर फिलअप नहीं करना है। और जो भी आप लोग को डिटेल इसमें फिलअप कीजिएगा, जो आपका टेंथ में है सेम चीज़ इसमें आप लोग को डिटेल को आपको भरना है, क्योंकि अगर टेंथ वाले इसमें नहीं भरते हैं तो आगे आप लोग को कठिनाई होगा, वेरिफिकेशन में आप लोग को दिक्कत होगी। तो ये बातों को आप लोग को ध्यान में रखना है। उसके बाद आप लोग को सब डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है। उसके बाद आप लोग को जो भी डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर आप लोग को फिलअप करना है। जिस डिस्ट्रिक्ट में आपका स्कूल कॉलेज में एडमिशन है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर आप लोग को फिलअप करना है। उसके बाद आपको स्टूडेंट नेम को यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है और सभी को यहाँ पर आप लोग को बड़े अक्षर में भरना है और ब्लैक और ब्लू पेन से ही आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना होगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट नेम हिंदी में यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है इस वाले में। उसके बाद आप लोग को मदर्स नेम को फिलअप करना है, यानी अपने माता का नाम यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है इस कॉर्नर में। उसके बाद आप लोग को माता का नाम हिंदी में यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है।
फादर्स नेम आप लोग को इंग्लिश में आप लोग को बड़े अक्षर में यहाँ पर फिलअप कर देना है इसको कॉलम में। उसके बाद हिंदी में आप लोग को फादर्स का नाम भरना है। डेट ऑफ बर्थ में आप लोग को सभी विद्यार्थियों को ये ध्यान में रखना है कि जो डेट ऑफ बर्थ टेंथ के मार्कशीट पर है वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप लोग को फिलअप करना है। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, टेंथ देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि आप लोग को मैट्रिक क्लास टेंथ वाले ही आप लोग को यहाँ पर डेट ऑफ को फिलअप करना है। उसके बाद आप लोग को सभी विद्यार्थियों को मैट्रिक में जो भी विद्यार्थी जिस बोर्ड से पास किए हैं, अगर आप Bihar Board से पास किए हैं तो Bihar board B S C भी आप लोग को लिखना है। वही अगर अनदर बोर्ड से पास किए हैं तो अनदर बोर्ड वाले विद्यार्थी भी अपना C B S E I C S E board वाले भी यहाँ पर आप लोग को अपना बोर्ड का नाम फिलअप कर सकते हैं। वही मैट्रिक में जो आपका रोल नंबर था और वही रोल नंबर यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है। उसके बाद आप लोग को मैट्रिक वाले के रोल नंबर यहाँ पर, रोल कोड यहाँ पर और पासिंग ईयर यहाँ पर आप लोग को फिलअप करना है। पासिंग ईयर में इसी साल आप लोग को देना है, 2023 भरना है क्योंकि पास इसी वर्ष आप लोग को हुए हैं। उसके बाद जेंडर को सेलेक्ट करना है। जेंडर में जो भी अगर आप लोग लड़का है तो मेल पर क्लिक कीजिएगा और वही लड़की हैं तो फीमेल पर, और उसके बाद जो भी अगर अनदर है तो अनदर पर आप लोग क्लिक कर सकते हैं। कास्ट कैटेगरी सबसे इंपॉर्टेंट होता है, बहुत सारे विद्यार्थी इसमें आप लोग को देखा जाए तो कास्ट कैटेगरी में गलत करते हैं। तो जो बच्चे जनरल से आते हैं जिनको किसी प्रकार के भी लाभ नहीं मिलता तो जनरल वाले में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आप लोग को ईबीसी आता है, जो जनरल कैटेगरी के बाद आप लोग इसमें कुछ आरक्षण मिलता है तो ईबीसी में अगर आप लोग आते हैं तो ईबीसी पर क्लिक कीजिएगा। वही अगर बीसी में आते हैं या बीसी वन या बीसी टू में आते हैं तो बीसी पर सिंपल से आप लोग को सेलेक्ट करना है। उसके बाद एससी के अंतर्गत आते हैं तो एससी में और एसटी वाले भी यहाँ पर आप लोग भर सकते हैं। वही आप लोग को डिफिनेलिटी लेवल अगर है, अगर आपके किसी हाथ में या आँख में या नाक में अगर परीक्षा देने में दिक्कत होती है, अवेलेबल नहीं है, किसी दूसरे को सहायता से आप एग्जाम देते हैं तो वहाँ पर यस या नो का आप लोग को ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो अपने अनुसार से आप लोग फिलअप कर सकते हैं। नेशनैलिटी यानी राष्ट्रीयता आपका क्या है तो सभी विद्यार्थियों को इंडियन ही फिलअप करना होगा। रीजन यानी आपका धर्म क्या है तो धर्म में सभी विद्यार्थियों को जो भी का आप लोग को धर्म से आते हैं, अगर हिंदू हैं तो हिंदू पर क्लिक करिएगा, इस्लाम है तो इस्लाम पर, सिख है तो सिख पर आप लोग को, और वही अगर क्रिश्चियन है तो क्रिश्चियन पर, और जैन है तो जैन पर, जो भी आपका धर्म है वो धर्म के अंतर्गत आते हैं वो चीज़ यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोग को स्टूडेंट का आप लोग को एक मोबाइल नंबर दे देना है। मोबाइल नंबर देने से सभी विद्यार्थियों को फायदा ये होगा कि जो भी Bihar Board से कुछ भी अपडेट आप लोग को आती है तो मोबाइल नंबर पर आपका नोटिफिकेशन दिया जाएगा। वही यहाँ पर आप लोग को देखा जाए तो ईमेल आईडी आप लोग को लगेगा, एक आधार कार्ड आप लोग को आधार नंबर यहाँ पर आप लोग को फिलअप करना जरूरी होगा। वही एड्रेस में आपको बात किया जाए तो एड्रेस बहुत सारे विद्यार्थी गलत करते हैं, तो एड्रेस ये जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है, जहाँ पर आपका निवास है, स्थान है, आधार कार्ड में जो भी आपका है प्रेजेंट एड्रेस, वो चीज़ यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर देना है पूरा अच्छे ढंग से। फिर उसके बाद आप लोग को यहाँ पर आप लोग को मैरिज या अनमैरिज, अगर मैरिज है तो यस पर क्लिक कीजिएगा, नहीं है तो अनमैरिज पर क्लिक करना है। वही आपको बैंक का डिटेल यहाँ पर आप लोग को दे देना है, क्योंकि स्कॉलरशिप का फ़ायदा जो आप लोग को मिलेगा बैंक डिटेल से ही आप लोग को विद्यार्थियों को मिलता है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के समय ही आप लोग को रजिस्ट्रेशन में आप लोग को account number, I F C code, bank का नाम, और आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में आप लोग के लिए मार्क्स दो चीज़ आप लोग को देख देना है। किसी तरह के अगर चिन्ह है, तिल है, तो वो चीज़ यहाँ पर आप लोग को आइडेंटिफिकेशन में आप लोग को फिलअप करना होगा दो गो। यहाँ पर जो भी बच्चे मीडियम क्या रखना चाहते हैं एग्जाम का, तो मीडियम में आप लोग को हिंदी या इंग्लिश आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी जिसको लिपि बोलता है, जो एग्जाम में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो हिंदी या इंग्लिश से एग्जाम देते हैं, तो वो अपने अनुसार से लिपि को सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग को बात आता है आप लोग को सब्जेक्ट डिटेल में। तो सब्जेक्ट डिटेल में आपको मैं बता देना चाहता हूँ, सेम प्रोसेस से आप लोग को सभी विद्यार्थियों को रहेगा साइंस आर्ट्स कॉमर्स के यहाँ पर। तो ये आप लोग को कंपलसरी सब्जेक्ट में आप लोग को हिंदी इंग्लिश आप लोग को रहेगा कंपलसरी में। अब यहाँ पर आप लोग को कंपलसरी में इसमें सिर्फ आप लोग को सौ नंबर को सेलेक्ट करना है। तो अगर आपका सौ नंबर अगर आप लोग इंग्लिश यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद आपको जो भी क्षेत्रीय लैंग्वेज है, क्षेत्रीय लैंग्वेज का भी यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर अगर आप लोग को इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं तो क्षेत्रीय भाषा में यहाँ पर भी इंग्लिश आप लोग को सेलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पर इंग्लिश अलावे छोड़कर जो भी आपका भाषा है, या हिंदी है या उर्दू है, मैथिली है, संस्कृति है, और जो भी है, मगही है, भोजपुरिया है, अरबी है, तो जो भी आपका भाषा लैंग्वेज है वो चीज़ को यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये आप लोग को अपने अनुसार से यहाँ पर आप लोग को फिलअप कर लेना है। अगर आप लोग को इंग्लिश पर सेलेक्ट करते हैं तो एक इसमें से एक से एक सब्जेक्ट को आप लोग को चूज़ करना है। हिंदी सेलेक्ट करते हैं तो हिंदी को छोड़कर एक सब्जेक्ट को यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। तो ये चीज़ अपने अनुसार से आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आप लोग को ये 200 मार्क का आप लोग को एग्जाम होगा, तो उसके लिए यहाँ पर आप लोग को सब्जेक्ट को सेलेक्ट करना होगा। वही अब यहाँ पर आप लोग को आने वाला है इलेवेंटी सब्जेक्ट आपको, तो यहाँ पर इलेवेंटी ग्रुप वाले में आप लोग को 300 मार्क का आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। जो भी बच्चे आप लोग को हैं तो वहाँ पर आप लोग को अगर आप हिंदी या मैथिली सेलेक्ट सेलेक्ट किए हैं, हिंदी इंग्लिश सेलेक्ट किए हैं, तो यहाँ पर आप लोग को इसमें से आप लोग को तीन सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करना होगा। जो आप एग्जाम में तैयारी कर रहे हैं, एडमिशन लेते समय जो भी आप लोग सब्जेक्ट को चूज किए हैं वही सब्जेक्ट को यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप लोग को फिजिक्स को सेलेक्ट कर लीजिएगा साइंस वाले विद्यार्थियों, केमिस्ट्री को, और जो भी बच्चे अगर बायोलॉजी से हैं तो बायोलॉजी सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आपको बायोलॉजी एक्स्ट्रा में है तो एक्स्ट्रा वाला का एडिशनल सब्जेक्ट का नीचे आप लोग को आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री, अगर आपका मैथ है तो मैथ यहाँ पर एक तीन सब्जेक्ट को ही सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर मैं फिलहाल यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ आप लोग को फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी सेलेक्ट किया हूँ। और अगर आप लोग को मैथ है और एक्स्ट्रा में बायोलॉजी है तो वो आप लोग को यहाँ पर मैथ को सेलेक्ट कीजिएगा, बायोलॉजी को सेलेक्ट नहीं करना है। ये चीज़ आप लोग को ध्यान में देना है। एडिशनल सब्जेक्ट में आप लोग को एक्स्ट्रा वाले सब्जेक्ट जो रहेगा आपका, इसमें आप लोग को सेलेक्ट करना होगा एडिशनल सब्जेक्ट में। तो एडिशनल सब्जेक्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं, एडिशनल सब्जेक्ट में आप लोग को सिर्फ सौ नंबर का ही आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर जो बच्चे वहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सेलेक्ट कर लिए हैं तो यहाँ पर आप लोग को एडिशनल में मैथ को सेलेक्ट कर लेना है, या वहाँ पर आप लोग को मैथ सेलेक्ट किए हैं और एक्स्ट्रा में बायोलॉजी रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग को बायोलॉजी पर क्लिक कर लेना है। या ये आप लोग को हिंदी इंग्लिश भी आप लोग को नहीं सेलेक्ट किए हैं तो हिंदी इंग्लिश भी एक्स्ट्रा में आप लोग रख सकते हैं। एक्स्ट्रा में रखने से ये फ़ायदा होता है सभी विद्यार्थियों को कि जो भी अगर एक सब्जेक्ट में अगर आप लोग किसी कारणवश से फेल कर रहे हैं तो ऐसे में आप लोग को यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलता है और उससे नंबर को ऐड किया जाता है। आप बहुत सारे विद्यार्थियों को है कि आप लोग को फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है। मैट्रिक इंटर के ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए सिंपल से अपने मोबाइल को किसी भी क्रोम ब्राउजर को ओपन कीजिए बिहार और गूगल में टाइप कीजिए बिहार जानकारी डॉट इन। जिस तरीका से मैं टाइप किया हूँ सेम इसी तरीका से आपको भी अपने मोबाइल में टाइप करके आप लोग को सर्च कीजिएगा और नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर आप लोग को बिहार जानकारी डॉट इन आप लोग को देखने को मिलेगा। तो इस साइट पर एक बार आप लोग को सिंपल से क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा, इस तरीका से इंटरफेस ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो इस तरीका से ओपन होकर आएगा और इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना जहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म, क्या क्या डॉक्यूमेंट और कितना पैसा लगने वाला डिटेल जानकारी यहाँ पर आप लोग को दिया गया है। तो जाइए फटाफट आप लोग को चेक कीजिए कितना पैसा लग रहा है, वो भी यहाँ पर आप लोग को दिया गया है, पूरा डिटेल आप लोग को है। साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को आकर आसानी से आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक कीजिएगा और इस पर जैसा ही आप लोग को क्लिक कीजिएगा फिर से आप लोग को नीचे स्क्रॉल कर देना है और यहाँ पर आप लोग को जो लिंक दिया गया है उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा, आप लोग को फॉर्म ओपन होकर आप लोग को डाउनलोड होकर आ जाएगा। आसानी से जाकर फटाफट आप लोग को डाउनलोड कीजिए और घर बैठे ही आप लोग को इस फॉर्म को फिलअप कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को प्रेस जरूर कीजिएगा।